जावा सीखने के लिए हमारे चैनल Learn Coding को SUBSCRIBE करें।
आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Inheritance के बारे में कि जावा में Inheritance क्या होता है, कितने टाइप्स का होता है, Inheritance का यूज़ करने का पर्पस क्या है और इसे यूज़ करने से हमें क्या फ़ायदा मिलता है। इन सभी चीज़ों को डिस्कस करूंगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का। तो चलो स्टार्ट करते हैं what is inheritance definition से। When we construct a new class from existing class in such a way that the new class access all the features and properties of existing class is called inheritance. जब भी हम कोई नया क्लास बनाते हैं तो हम जो भी नया क्लास बनाए हैं ना, वो हमारा नया क्लास हमारे एग्जिस्टिंग क्लास यानी पुराने क्लास के सारे फीचर्स और प्रॉपर्टी को एक्सेस कर ले, तो उस तरह के सिचुएशन को यानी उस तरह के जो भी क्लास का एक्सेसिंग होता है उसे हम क्या बोलते हैं, Inheritance बोलते हैं। तो इसमें जो भी हमारा नया क्लास बना रहेगा वो इस एग्जिस्टिंग क्लास के सारे फीचर्स को वो एक्सेस कर लेगा। अगर आपसे कोई पूछ दे Inheritance क्या होता है तो आपको सिंपली आंसर करना है when one class access the property of another class is called inheritance. तो अभी आपको क्या बातें याद रखनी है Inheritance के बारे में जानने से पहले, प्रोग्राम बनाने से पहले। In Java extends keyword is use to perform inheritance. Java में अगर आपको Inheritance परफॉर्म कराना है ना तो इस कीवर्ड को देखो, एक्सटेंड्स, इसी कीवर्ड की वजह से हम Inheritance Java में परफॉर्म करा पाते हैं। तो इसी का नेम में ही देखो कितना बड़ा बात छुपा हुआ है, एक्सटेंड्स मतलब जो भी आपका नया क्लास होगा ना उसमें बहुत सारे फीचर को ये एक्सटेंड कर देगा, जोड़ देगा एग्जिस्टिंग क्लास के फीचर को। सेकेंड पॉइंट क्या है, इट प्रोवाइड्स कोड रीयूजेबिलिटी। अगर आप Inheritance यूज़ करते हैं अपने प्रोग्राम में ना तो आप एग्जिस्टिंग क्लास के कोड को अपने न्यू क्लास में रीयूज़ कर सकते हैं। ये रीयूजेबिलिटी हमें प्रोवाइड करके देता है, ठीक है। सेम कोड हमें न्यू क्लास में लिखने की ज़रूरत नहीं है, जो एग्जिस्टिंग क्लास में है हम उसको रीयूज़ करके न्यू क्लास में एक्सेस कर सकते हैं। थर्ड पॉइंट क्या है, we can not access private members of class through inheritance. मान लो आपके एग्जिस्टिंग क्लास यानी पुराने वाले क्लास में कोई प्राइवेट मेंबर है तो आप उस प्राइवेट मेंबर को Inheritance के थ्रू न्यू क्लास में एक्सेस नहीं कर सकते। फोर्थ पॉइंट क्या है अपना, a sub class contains all the features of super class, so we should create the object of sub class. यहाँ पे सब क्लास वही है जो अभी तक मैंने न्यू क्लास बोला है और सुपर क्लास वो है जो एग्जिस्टिंग क्लास की बात कर रहे थे। तो अगर आपके पास मान लो सुपर क्लास है, उसमें आपने दो काम कर रखा है, फिर आपने एक सब क्लास बनाया, इसमें आपने तीन काम करा और इसके दो काम को आपने एक्सटेंड करके इसमें ला लिया, तो इसका टोटल पांच काम हो गया। तो आपको ऑब्जेक्ट हमेशा इसी सब क्लास का बनाना है। क्यों? क्योंकि इस सब क्लास के पास इसका भी सारा लॉजिक आ चुका है, सारे फीचर्स को ये सब क्लास एक्सेस कर रहा है, तो ऑब्जेक्ट आप इसी का बनाइएगा तभी आप सारे फीचर्स को एक्सेस कर पाएंगे एक साथ। प्रोग्राम में मैं आपको बेटर समझाऊंगा, ठीक है।
लास्ट पॉइंट क्या है, method overriding only possible through inheritance. हम जो भी मेथड ओवरराइडिंग परफॉर्म कराते हैं ना, वो बिना Inheritance के आप परफॉर्म नहीं कर सकते। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था जो आपको याद रखना चाहिए। जब मैं रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म पढ़ाऊंगा तो वहाँ पे देखिएगा Inheritance यूज़ होगा। तो ये हो गया Inheritance के बारे में। अभी चलो Inheritance कितने टाइप्स का होता है, जावा किसको सपोर्ट करता है किसको नहीं करता, वो भी डिस्कस करते हैं। ये रहा Inheritance का सिंपल सा सिंटैक्स। मान लो हमारे पास क्लास ए है और इस क्लास ए के अंदर कुछ हमने कोड लिख रखा है। मान लो एडिशन और सब्ट्रैक्शन का कोड मैंने यहाँ पे लिख रखा है। उसके बाद मैंने एक नया क्लास बनाया क्लास बी, और मैंने यहाँ पे क्या लिख दिया, एक्सटेंड्स ए। तो इसका मतलब ये हो गया ना कि ये जो क्लास ए है ना, क्ला ये जो क्लास बी मैंने नया बनाया है, ये अभी क्लास ए के सारे फीचर्स को यहाँ पे एक्सटेंड कर लिया, ये एक्सेस कर सकता है। तो यहाँ पे एडिशन और सब्ट्रैक्शन का कोड आ चुका है और क्लास बी अपने से क्या किया, यहाँ पे आगे कुछ और कोड उसने मल्टीप्लिकेशन, डिवाइड और रिमाइंडर का भी लिख दिया। तो देखो क्लास बी के सामने ना पांच काम आ गए हैं, पांच काम इसके पास हो गए हैं। तो अब आपको ऑब्जेक्ट इसी का बनाना चाहिए, क्योंकि इसका ऑब्जेक्ट बनाने से, क्लास बी का ऑब्जेक्ट बनाने से आपको क्या होगा, सारे लॉजिक को आप एक्सेस कर पाएंगे, सारे फीचर्स का आप लाभ उठा पाएंगे। तो यहाँ पे देखो एडिशन और सब्ट्रैक्शन कोड को हम यहाँ पे रीयूज़ कर रहे हैं कि नहीं सब क्लास बी में। ये जो ऊपर वाला क्लास है ना, इसको कहते हैं हम सुपर क्लास, और ये जो क्लास बी हमने अभी अभी नया बनाया है इसे हम कहते हैं जावा में सब क्लास। तो जावा में ना जो ऊपर का क्लास, जो पेरेंट्स क्लास होता है उसे सुपर क्लास बोला जाता है, और जो नया क्लास हम बनाते हैं चाइल्ड क्लास, उसे हम सब क्लास कहते हैं। तो ऑब्जेक्ट हमेशा सब क्लास का बनाना चाहिए, क्योंकि वो सुपर क्लास के सारे फीचर्स को रीयूज़ कर ले रहा है, एक्सटेंड कर ले रहा है इस एक्सटेंड कीवर्ड की मदद से। तो अगर आप इसके ऑब्जेक्ट में जाएंगे तो आपको पूरा Inheritance का फीचर मिल जाएगा। अगर आप इसका ऑब्जेक्ट बनाते हैं तो फिर, फिर तो आप Inheritance यूज़ करिए ही मत। पूछिए क्यों, क्योंकि इसमें आप एडिशन सब्ट्रैक्शन कर ही रहे हैं और इसी का ऑब्जेक्ट बना रहे हैं, तो इसका बनाने का क्या फ़ायदा, आप Inheritance मत यूज़ करिए। इसीलिए जब भी Inheritance यूज़ करो उस सब क्लास का ऑब्जेक्ट बनाओ जिसके पास सारा फीचर एक्वायर होके जा रहा है सुपर क्लास का, ठीक है। अभी टाइप देख लो कितने टाइप्स का Inheritance होता है जावा में। सबसे पहला होता है सिंगल, इसे सिंपल भी बोला गया है। तो ये सिंगल Inheritance क्यों है मैं आपको बताता हूँ। इसमें ना हमेशा एक सुपर क्लास रहेगा और एक सब क्लास रहेगा, इसीलिए इसका नाम है सिंगल Inheritance. तो ये जो सब क्लास है ये सुपर क्लास के सारे प्रॉपर्टी को, सारे फीचर्स को देखिए यहाँ पे एक्सेस कर रहा है। मतलब इसके पास मान लो दो रुपया है तो ये दो रुपया इसके पास आ चुका है, और इसके पास मान लो खुद का एक रुपया है तो इसके पास टोटल तीन है।
तो अभी आप किसका ज़्यादा वैल्यू बढ़ गया आपके नज़र में, इस तीन रुपये वाले का वैल्यू ज़्यादा बढ़ गया, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सिंगल Inheritance. अभी चलो और भी Inheritance के टाइप है उन्हें डिस्कस करते हैं। सेकेंड टाइप है multi level inheritance. Multi level inheritance क्या होता है कि एक से ज़्यादा सब क्लासेस होंगे आपके पास, लेकिन super class must be one. Super class एक ही रहेगा, लेकिन ये जो सब वन सब टू है ये और आगे भी बढ़ सकता है, इस तरह से यहाँ पे सब थ्री भी हो सकता है। तो इस तरह के Inheritance को हम क्या कहते हैं, मल्टी लेवल Inheritance कहते हैं। तो ये जो सब थ्री है ना, ये इसके फीचर को एक्सेस कर रहा, तो ये सब टू के पास इसका फीचर है, तो ये सब थ्री इसके फीचर को भी एक्सेस कर लेगा इसके थ्रू। उसी तरह ये सब थ्री ना ऊपर सुपर क्लास के भी फीचर को एक्सेस कर सकता है। पूछिए क्यों, ये सब थ्री इसके फीचर को ले रहा है, लेकिन ये सब टू इसके फीचर को ले रखा है और ये सब वन सुपर क्लास के फीचर को ले रखा है। तो ये इसको लिया है, इसके थ्रू यहाँ पे आया, यहाँ के थ्रू इसने सब थ्री ने सुपर के भी फीचर को एक्सेस कर लिया। तो ये मल्टी लेवल Inheritance हुआ, जहाँ पे एक लाइन में सब क्लासेस बनते जाएंगे जो कि एक ही सुपर क्लास से एक्सटेंड होंगे, ठीक है। अभी थर्ड होता है हमारा multiple inheritance. Multiple inheritance को जावा सपोर्ट नहीं करता। क्यों नहीं करता मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे देखो एक और सुपर वन क्लास है और एक सुपर टू क्लास है, दो सुपर क्लासेस है, ठीक है। मान लो दोनों सुपर क्लास ना सेम सर्विस प्रोवाइड कर रहा है, सेम टू सेम सर्विस। तो जब ये सब क्लास सर्विस लेना चाहेगा तो ये कंफ्यूज हो जाएगा कि इसको सर्विस दे कौन रहा। तो इसी कंफ्यूजन के चलते एम्बिगिटी अराइज होगा और जावा ने इसीलिए multiple inheritance को सपोर्ट नहीं किया। लेकिन ये क्लासेस के थ्रू सपोर्ट नहीं करता, लेकिन इंटरफेस के थ्रू करता है। तो इंटरफेस जब मैं पढ़ाऊंगा तो वहाँ पे देखिएगा हम multiple inheritance का प्रोग्राम आपको बना के भी दिखाएंगे, ठीक है। लास्ट टाइप क्या होता है हमारा, hierarchicalinheritance. इसमें देखो एक सुपर क्लास होगा और सब क्लासेस बहुत ज़्यादा होंगे, एक दो इस तरह से और भी बीच में आप बना सकते हो। तो इसमें डिफरेंस क्या है मल्टी लेवल और इसमें क्या डिफरेंस है मैं आपको बताता हूँ। इसमें जो सब क्लास है ना वो डायरेक्ट सुपर से कनेक्टेड है, सब थ्री भी सुपर से कनेक्टेड है, सब टू भी सुपर से कनेक्टेड है, सब वन भी सुपर से कनेक्टेड है, ठीक है। ये डायरेक्ट कम्युनिकेट कर रहे हैं सुपर से। लेकिन सबसे ऊपर जो मैंने आपको मल्टी लेवल Inheritance बताया, इसमें भी देखो सुपर क्लास एक ही है लेकिन सब क्लास बहुत ज़्यादा है। तो ये जो सब थ्री है ये डायरेक्ट थोड़ी ना इससे कनेक्टेड है, ये इससे कनेक्टेड है, उसके बाद ये इससे है, ये इससे है। तो यही डिफरेंस होता है इन दोनों में, मल्टी लेवल और सबसे नीचे यहाँ पे आप देख लो हमारा hierarchicalinheritance. तो इस वीडियो में मैंने जितना भी टाइप्स होता था Inheritance का जावा में बता दिया, जावा इसको सपोर्ट नहीं करता मल्टीपल को, मैंने ये भी डिस्कस कर दिया। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए। आने वाले वीडियो लेक्चर्स में हम क्या करेंगे, इन सभी टाइप्स को डिटेल में कवर करके आपको समझाएंगे।